आईपीएल सीज़न शुरू हो चुका है और इसकी एक सबसे खास बात है नई प्लेइंग कंडीशन। सच तो यह है कि आईपीएल की पहचान उस लीग के तौर पर है जिसने बदलाव लाने में कभी देरी नहीं की। मौजूदा सीज़न की नई प्लानिंग कंडीशन कुछ इस प्रकार है। अब टॉस से पहले नहीं, टॉस के बाद टीम के 11 खिलाड़ी बताए जाएँगे। कप्तान दो अलग अलग टीम शीट के साथ टॉस के लिए आएँगे और टॉस के बाद एक शीट वाली टीम घोषित कर देते हैं। वास्तव में 16 नाम बताते हैं 11 जो मैच खेल रहे हैं और पाँच सब्स्टिट्यूट जिनमें से एक इम्पैक्ट प्लेयर है। इम्पैक्ट प्लेयर का ज़िक्र आईपीएल में पहली बार है। वह खिलाड़ी जो मैच के दौरान खेल की ज़रूरत और स्थिति के आधार पर आखिरी 11 में से एक खिलाड़ी की जगह बेंच से सीधा टीम में शामिल हो सकता है और आगे खेल में वही हिस्सा लेगा। जिसे बदल दिया है वह मैच में आगे हिस्सा नहीं लेगा। इसके लिए एक नया एम्पायरिंग सिग्नल भी बना है। डीआरएस रिव्यू में वाइड और ऊंचाई के लिए नो बॉल शामिल। रिव्यू की गिनती अब भी दो नाकामयाब रिव्यू हैं। Over rate penalty. Over rate धीमा है तो हर कम फेंके ओवर के लिए 30 यार्ड सर्कल के बाहर सिर्फ़ चार खिलाड़ियों के फील्डिंग करने की इजाज़त। विकेट कीपर की गलत हरकत पर पेनल्टी। ऐसा हुआ तो अंपायर डेड बॉल का इशारा करेंगे और बल्लेबाजी टीम को पाँच पेनल्टी रन मिलेंगे। फील्डर का गलत मूवमेंट। गेंदबाज के अपना रन अप शुरू करने के बाद ऐसा होने पर अंपायर फ़ौरन डेड बॉल का इशारा करेंगे और बल्लेबाजी टीम को पाँच पेनल्टी रन मिलेंगे। जो और कुछ खास प्लानिंग कंडीशंस आईपीएल में चल रही हैं, वो कुछ इस प्रकार हैं। ऑन फ़ील्ड सॉफ्ट सिग्नल, ये अब नहीं चल पाएगा। ग्राउंड अंपायर के सिग्नल का तीसरा अंपायर के फैसले पर अब कोई असर नहीं पड़ेगा। हर पारी खेलने के लिए समय 90 मिनट, यानी कि बीसवें ओवर को 90 मिनट में पूरा करना है। चौथे अंपायर के नए अधिकार, नए ओवर रेट कंडीशन को लागू करना। समय खराब करने में बल्लेबाजी टीम शामिल है तो उसे चेतावनी देने का अधिकार। धीमे ओवर रेट पर जुर्माना। पहली गलती होने पर कप्तान पर 12 लाख रुपए का जुर्माना, दूसरी गलती पर कप्तान पर 24 लाख रुपए और टीम के हर खिलाड़ी पर 6 लाख रुपए या मैच फ़ीस का 25 प्रतिशत का जुर्माना लगेगा। तीसरी गलती पर कप्तान पर 30 लाख रुपए का जुर्माना, एक आईपीएल मैच के लिए बैन और टीम के हर खिलाड़ी पर 12 लाख रुपए या मैच फ़ीस का 50 प्रतिशत का जुर्माना लगेगा। शॉर्ट रन, थर्ड एम्पायर भी शॉर्ट रन पर मैदानी एम्पायर के कॉल की जाँच कर सकते हैं और मूल फैसले को बदल सकते हैं। क्रॉसओवर के बावजूद स्ट्राइक लेने के लिए नया बल्लेबाज नया बल्लेबाज ही स्ट्राइक लेगा बशर्ते यह एक ओवर की नई शुरुआत न हो। स्ट्रेटेजिक टाइम आउट, अब दो प्रति पारी तीन मिनट में लेने हैं। सुपर ओवर, यदि उपलब्ध समय में सुपर ओवर या उसके बाद के सुपर ओवर को नहीं खेल पाते हैं तो पॉइंट्स टेबल में ऊपर रहने वाली टीम विजेता होगी। ये कंडीशन सिर्फ़ फाइनल सहित प्लेऑफ मैचों के लिए ही हैं।